नमस्कार किसान भाइयों, एक बार फिर से आप सभी का YouTube चैनल agrodarpan पर बहुत बहुत स्वागत है। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सर्दी के दिनों में ज़्यादा सर्दी पड़ने पर जो पाला पड़ता है उससे फसलों को कितना नुकसान होता है और फसलों को हम पाले से कैसे बचा सकते हैं। जैसे यहाँ पर मेरे पीछे आप देख रहे हैं सरसों की फसल है, यानी रायड़ा की फसल, तो इसमें सबसे ज़्यादा पाला लगता है। इसके अलावा सरसों के अलावा सौंफ की फसल है, धनिया की फसल है, जीरा की फसल है, चना की फसल है, इन फसलों में पाला ज़्यादा लगता है। तो कई बार ये फसलें 80 से 90 प्रतिशत तक ख़राब हो जाती है और किसानों को काफ़ी नुकसान होता है। तो पाले से फसलों को बचाना ज़रूरी होता है। पाला जैसे लगने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है 25 दिसंबर के बाद में। 25 दिसंबर से लेकर के 30 जनवरी तक इस दौरान कई बार पाला लग जाता है और सर्दी कड़ाके की पड़ती है, उस समय पाला ज़्यादा लगने की संभावना होती है। यानी आसमान में किसी तरह के बादल नहीं होते हैं और आसमान साफ होता है, हवा भी कम चलती है, उस दिन पाला लगने की संभावना ज़्यादा रहती है। यानी उस समय सर्दी ज़्यादा पड़ती है तो पाला लग सकता है। तो अब जैसे फसलों को हम पाले से बचा रहे हैं तो पाले से कैसे बचाना चाहिए? जैसे यहाँ पर मेरे पीछे आप देख रहे हैं सरसों की फसल है, तो इस फसल में जैसे यहाँ पर फवारा है, तो आप जैसे ही पाला पड़ता है तो आप फवारे से सिंचाई कर देवे। सिंचाई करने से जो ज़मीन होती है वो उसका तापमान है वो ज़्यादा गिरता नहीं है। तापमान नहीं गिरने से काफ़ी हद तक हम पाले से फसल को बचा सकते हैं। इसके अलावा कई बार जैसे हमारे खेत में पानी नहीं चल रहा होता है और उस समय पाला पड़ जाता है, तो अगर आप उस समय पा, पाले से बचाना चाहते हैं, आपको पहले से थोड़ा थोड़ा अनुमान हो जाना चाहिए कि भाई आज पाला पड़ सकता है, तो उस समय आपको गंधक यानी सल्फर का छिड़काव कर देना चाहिए। फसल में आपको सल्फर का छिड़काव करते समय ध्यान रखना चाहिए कि ये जैसे पत्ते हैं तो सारे पत्तों पर सल्फर का छिड़काव हो जाना चाहिए। और इसमें सल्फर की मात्रा है वो दो ग्राम एक लीटर में लेकर के आप इसका छिड़काव कर सकते हैं। इससे आपको पाले से काफ़ी अच्छी तरह से निजात मिल सकती है। और जैसे अगर और फिर भी सर्दी पड़ रही है तो आप पंद्रह दिन के बाद में एक बार फिर से आप सल्फर का छिड़काव कर सकते हैं। तो ये तो हुआ रासायनिक उपाय। इसके अलावा आपको बता दिया जैसे सरसों की फसल है या कोई भी सौंफ की फसल है, उसमें आप फवारे के द्वारा सिंचाई कर रहे हैं तो सिंचाई कर दे, या आप जैसे किसी तरह से भी सिंचाई कर रहे हैं तो आपको सिंचाई करना आवश्यक है। इसके अलावा जैसे कई बार होता है जैसे कोई खेतों में पाला लगने की संभावना ज़्यादा रहती है, तो उस खेत में आपको पहले से ही जैसे उत्तर सीमा होती है या उत्तरी मेड़ होती है, उस मेड़ पर आपको पेड़ पौधे लगा देने चाहिए। पेड़ पौधे लगा देने से वहाँ पर उस खेत का तापमान है वो बहुत ज़्यादा नीचे नहीं गिरता है और नहीं गिरने से पाले की संभावना काफ़ी कम हो जाती है। तो आपको एक उपाय ये भी कर लेना चाहिए। और जैसे कई बार सब्जियों की खेती करते हैं तो सब्जियों में भी पाला बहुत ज़्यादा लगता है, तो सब्जियों की खेती के दौरान आपको जैसे उसमें छोटी सी क्यारियाँ बना रहे हैं तो थोड़ी दूर में आप खेती करते हैं उसकी, तो थोड़ी दूर में खेती है तो आपको क्या करना चाहिए, टाट या बोरियाँ है उसकी उसकी ओट कर देनी चाहिए और उत्तर दिशा में ओट करनी चाहिए जहाँ से हवा आ रही है, जहाँ पर पाला लगने की संभावना ज़्यादा होती है उस दिशा से हमेशा इसको बचाया जाना चाहिए। और हमेशा सर्दी के दिनों में जब सर्दी ज़्यादा पड़ती है तो थोड़ी हवा चलती है तो भी उत्तर दिशा से हवा आने की संभावना ज़्यादा रहती है और उसी समय पाला लगने की संभावना रहती है। तो आप उस समय सर्दी में बोरियाँ और टाट लगा करके भी पाले से फसल को बचा सकते हैं।
अब जैसे पाला लगने की संभावना है वो आपको बता दिया है कितनी होती है, पच्चीस दिसंबर के बाद में इसमें पाला लगने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो उस दौरान आपको एक तो जल्दी जल्दी सिंचाई करना है। जल्दी जल्दी सिंचाई करने से फसलों में ज़मीन का तापमान नहीं गिरता है, इससे पाले से बच सकते हैं। अब जैसे फसलों में पाला लगने से कई बार क्या होता है, जैसे ये बीज है तो बीज होते हैं वो बिल्कुल ही हल्के हो जाते हैं और हल्का होने से उसमें भार कम होता है तो किसान को उतना उत्पादन नहीं मिल पाता है जितना मिलना चाहिए। और कई बार फलियां बनती भी नहीं है और फलियों में बनती है तो उसमें दाने की जगह पानी हो जाता है दाने का, तो उससे पाले से हम हमको बचाना आवश्यक है। तो इस तरह के उपाय करके आप पाले से बचा सकते हैं। और फसलों में जैसे कई बार हम देखते हैं पहले से ही दानेदार गंध सल्फर आती है, दानेदार सल्फर का आप प्रयोग पहले से ही करते हैं तो आप फसलों को पहले से ही बचा सकते हैं, भाई पाले लगने की संभावना उसमें कम हो जाती है। कई बार जैसे कई फसलें होती है, ये आप मेरे सामने जैसे ये रायड़ा की फसल है या सरसों की फसल है, इस फसल में क्या होता है, जैसे हम सल्फर जब डीएपी का प्रयोग करते हैं उस समय दानेदार सल्फर का प्रयोग कर देना चाहिए, तो उससे इसमें गिरमाश जो गर्मी बनी रहती है फसल में, गर्मी बने रहने से फसल में पाला लगने की संभावना वैसे भी कम हो जाती है। तो इन उपायों के द्वारा आप आपके खेत में जो पाला लगता है उससे आप बचा सकते हैं फसल को। तो किसान भाइयों, अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक अवश्य करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद किसान भाइयों।